नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, की हालचाल गाइस। मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो engineers adda. आज हम लोग बात करने वाले हैं basics of drilling की। बेसिकली मेटल कटिंग के अंदर जो मशीनिंग प्रोसेस होती है और उसमें अगर आप देखें तो drilling आप लोगों की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस हो जाती है, जहां से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशन के अंदर। और उसी चीज़ को मैं यहाँ पर थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल पर समझाने के लिए आप लोगों के समक्ष आया हूँ, तो इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। drilling operation आप सभी लोगों ने देखा है और बहुत ही अच्छे से समझा है। इस चीज़ को अगर आप देखें तो इस वीडियो में सबसे पहली जो पिक्चर दिख रही है ये आप लोगों की कहलाती है drill बिट। और इस drill बिट में आप लोग देखो ये क्या है, रोटेट कर रही है। और यहाँ पर अगर आप ये रोटेट में देख रहे हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लूट, जिससे आप लोगों का जो मटेरियल है वो बाहर की तरफ आता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यही drill बिट किसी भी मेटल के अंदर जाकर के किस तरीके से drilling कर रही है। बेसिकली drilling एक ऐसा ऑपरेशन है जहां पर आप किसी भी मटेरियल में होल कर सकते हैं, आप लोग किसी भी मटेरियल में बोरिंग कर सकते हैं। बोरिंग कहने का मतलब या drilling कहने का मतलब क्या है, देखो drilling होती है जब भी कभी आप लोग कोई होल बनाते हो, और बोरिंग क्या होती है जब आप उसी होल को थोड़ा सा बिगर होल पे कन्वर्ट करते हो। तो इसी के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे drilling में जो आप लोगों ने drill बिट देखी थी, इसको हम लोग 2 पॉइंट कटिंग टूल के नाम से जानते हैं, या फिर हम इसको मल्टी पॉइंट कटिंग टूल भी कहते हैं। गाइज यहां पर अगर आप इसमें देखें तो ये जो आप लोगों ने देखा, ये जो आप लोगों को ये एरिया दिख रहा है, right, this one and this one, ये होती है आपकी flank, that is cutting edge पे यहां पर इस तरह टच होकर के जाता है, यहां से मेटल कट हो रहा होता है और ये आप लोगों की टिप होती है, राइट। अगर आप इसको बहुत ध्यान से देखें तो this is the tip. अब ये टिप क्या होती है, रोटेट होती है, और जैसी ही रोटेट होती है तो मेटल को ऐसे लेकर के ऐसे कट करती हुई जाती है। और यहाँ पर ये जो आप लोग खाली स्पेस देख रहे हैं ना, ये जो खाली स्पेस है, ये खाली स्पेस आप लोगों की कहलाती है फ्लूट। हाँ, जैसे कि बांसुरी होती है ना जो अंदर से खाली होती है, इसी तरीके से drill बिट में भी जो खाली स्पेस है उसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइस, फ्लूट बोलते हैं, राइट। आप लोगों को जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो इसी से ही क्वेश्चन आता है drilling से, और जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो उसमें क्या होता है कि आप लोगों ने जो drilling देखी, drilling के ऑपरेशंस कैसे कैसे होते हैं, कैसा टूल है, तो ये सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में नहीं आता। बेसिकली ये 2 पॉइंट कटिंग टूल है, लेकिन कई बार बुक्स में आप देखोगे कि या तो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होगा या मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होगा। हम लोग इसे मल्टी पॉइंट कटिंग टूल के अंदर लेके आते हैं because ये सिंगल पॉइंट नहीं है, लेकिन मोर प्रिसाइजली अगर मैं आप सभी लोगों से बोलूं तो ये 2 पॉइंट कटिंग टूल के अंदर आता है। drilling बिट को बनाने के लिए हर किसी को लगता है कि हम मेटल कटिंग का इस्तेमाल करते होंगे या मेटल कास्टिंग का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन नहीं, जो मेन इंपॉर्टेंट प्रोसेस है उसको हम लोग बोलते हैं फोर्जिंग की। तो मेटल फोर्जिंग से बनी हुई होती है ये drill बिट जिसका आप यूज करते हैं। गाइज यहां पर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये जो drill बिट का 3D figure है जिसको आप लोग देख सकते हैं, राइट। गाइज यहां पर जो आप लोगों ने drill बिट देखी है तो ये जो एंगल आप देख रहे हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप लोगों ने देखा कि ये drill बिट है और drill बिट में ये इस तरीके से ऐसे घूमती हुई जा रही है, राइट। तो ये जो घूमती हुई जा रही है तो ये हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल बनाती है ना, ये वाला एंगल, इस एंगल को हम लोग क्या बोलते हैं, हेलिक्स का एंगल बोलते हैं, राइट, हेलिक्स का एंगल बोलते हैं। तो आप लोगों से कई बार एंगल के बारे में भी पूछा है कि इस एंगल को क्या बोलते हैं। फिर उसके बाद आप लोगों से पूछ लेता है कि ये जो टिप है, टिप के साथ ये जो दो लाइनें दिख रही हैं इसको क्या बोलते हैं गाइस। ये जो दो लाइनें दिख रही हैं ना, ये वाला पोर्शन जो है आप लोगों का, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये कटिंग एज है। ये क्या है, कटिंग एज। इस कटिंग एज के साथ एक सरफेस कनेक्ट होती है, ये वाली सरफेस अगर आप यहां पर फील कर पाए, राइट, ये जो मैं इतनी सी सरफेस बना रहा हूं, ये देख पा रहे हो, ये सरफेस है। अगर आप लोग drill को देखेंगे तो ये सरफेस कहलाती है। इस सरफेस को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लैंक बोलते हैं, राइट। इसको हम लोग क्लियरेंस सरफेस भी बोलते हैं या फ्लैंक बोलते हैं, ठीक है। और गाइज ये जो आप लोगों ने इसमें खाली ये देखा ना, इस तरीके से ऐसे कट होकर के आ रहा है, अगर आप फील कर पाए, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेब बोलते हैं, ठीक है। अगर मैं drilling के बारे में बात करूँ तो drilling में हम बहुत सारे ऑपरेशन देखते हैं। सबसे पहला ऑपरेशन जो आप लोग देखते हैं उसको तो drilling बोलते हैं। drilling के साथ आप लोगों के ये ऑपरेशन भी होते हैं। इसमें क्या है, कटिंग टूल में थोड़ा सा चेंजेस कर देते हैं। जैसे कि आप लोगों ने कोई होल बनाया, कोई drill किया, लेकिन drill की जो सरफेस है, इंटरनल सरफेस, वो क्लीन नहीं है, वो फिनिश्ड नहीं है। तो फिनिशिंग के लिए हम लोग एक ऑपरेशन का यूज करते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रीमिंग बोलते हैं, राइट। कई बार क्या हो जाता है, आप लोगों ने drilling देखी होगी, लेकिन drilling में भी आप लोगों ने थ्रेड्स बनाने और वो कोनिकल थ्रेड्स बनाने, उसके लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, टैपिंग का यूज करते हैं। टैपिंग बोलते हैं इस प्रोसेस को, राइट। एक प्रोसेस होती है जहां पर हम लोग क्या करते हैं, नट बोल्ट के लिए आप लोगों ने देखा होगा ऐसा शेप देते हैं, ऐसा, है ना। तो drilling करने के लिए पहले ऐसे शेप दिया जाता है, फिर उसके बाद एक बड़े drill को लेकर के यहां से यहां तक हाफ इसमें drill किया जाता है। मतलब ये बोरिंग ही है, लेकिन पूरी बोरिंग नहीं कर रहे हैं, आधी बोरिंग कर रहे हैं, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, काउंटर बोरिंग कहते हैं। लेकिन अगर मैंने पूरी की पूरी यहां से यहां तक होल को बड़ा कर दिया तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बोरिंग बोलते हैं, राइट। गाइज यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर हम लोग कोनिकल शेप बना रहे हैं, मतलब ऐसा शेप बना रहे हैं, राइट। अगर हम लोगों ने ऐसा शेप बनाया तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, काउंटर सिंकिंग बोलते हैं, ठीक है। और अगर मैं आप लोगों से बात करूं कि जो सरफेस थी, सरफेस को ही क्लीन किया जा रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पॉट फेसिंग बोलते हैं। ये दूसरी मशीनिंग प्रोसेस से भी हो सकता है, drilling से भी हो सकता है। और यहां पर आप लोगों ने देखा कि जो स्क्रू नहीं होता है, हाफ स्क्रू इस तरीके से ऐसे कनेक्ट होता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेंटर drilling बोलते हैं, राइट। तो these are the operations जो आप लोग drilling में देखते हो। काफी ज्यादा पूछा जाता है रीमिंग की प्रोसेस के बारे में। रीमिंग किस तरीके की प्रोसेस है, एक तरीके की फिनिशिंग प्रोसेस है जिसके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर पूछा जाता है टाइप्स ऑफ drilling के बारे में, आप बता सकते हैं boring, counter boring, sinking, counter sinking, tapping, spot facing, central drilling, right. All these process are what, all these process are the types of drilling process जो आप लोगों से आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। अब इसी के साथ गाइस, ये तो मैंने एक छोटा सा टॉपिक बताया, लेकिन इसी तरीके के टॉपिक के साथ अगर आप लोगों को समझ में आया कि चाहे तो हम पूरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ सकते हैं, हम अपने एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं।
राइट। एक स्टूडेंट के बारे में बताना चाहूँगा, ठीक है, वो स्टूडेंट जॉब भी कर रहे हैं साथ में, मतलब अगर आप लोग जॉब नहीं कर रहे हो, आप लोग घर पर हो, तो आप लोगों से थोड़ा सा हेक्टिक लाइफ उनकी है। उसके बाद भी जब वो ऑफिस से आते हैं तो उन्होंने बोला है कि सर मैंने ये चीज़ डिसाइड करी हुई है कि जब भी ऑफिस से आऊँगा तो मैं डेली के 4 घंटे दूंगा, राइट। 7 बजे वो ऑफिस से आते हैं, 8 बजे तक डिनर करने के बाद 12 बजे तक वो तैयारी करते हैं। डेली के 4 घंटे देते हैं, जिनमें से वो 1 घंटे मेरा जो शाम को 5 बजे वाला YT का सेशन हो रहा है उसको देखते हैं, और बाकी बचे 3 घंटे में वो मेरे पेड सेशंस को देखते हैं। और उन्होंने बताया कि सर मैंने DRDO का एग्जाम भी क्रैक किया, राइट। उन्होंने बताया कि सर अभी जो ONGC हुआ है उसको भी क्रैक किया उन्होंने। उन्होंने बताया कि HURL भी क्रैक हुआ। तो ये कैसे क्रैक हो रहा है? कहीं ना कहीं उनको जज्बा चाहिए था, जज्बा तो उनके पास था। फिर उसके बाद उन्हें चाहिए था बेस्ट कंटेंट। बेस्ट कंटेंट मिला उनको जब वो आए यहाँ पर मुझसे मिले, उन्होंने अपनी प्रॉब्लम्स बताई कि सर मुझे बनता है लेकिन इस लेवल से मुझे इस लेवल पे जाना है। तो गाइस जब आप तैयारी करते हो तो कहीं ना कहीं आप लोगों को ये चीज़ फील करनी पड़ती है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग होंगे जो जिम जाते होंगे। गाइस जिम जाते हो जब, तो जिम में आपको सारी एक्सरसाइज आती है, आपको पता है कि डंबल करना है तो ऐसे करना है, शोल्डर मारना है तो ऐसे मारना है, राइट। लेकिन शोल्डर के लिए भी कितनी दूरी पे पकड़ना है, रॉड को कितने ऊपर तक लेकर के जाना है, कितने नीचे तक आना है, यहां तक आना है, ऐसे करना है या फिर इतने पे रुकना है, राइट। बहुत सारे लोगों को पता होता है, कोशिश भी करते हैं, लेकिन कई बार उन्हें ट्रेनर की जरूरत पड़ती है। इवन कोई भी स्टूडेंट हो उसको भी कहीं ना कहीं अपनी फैकल्टीज की जरूरत पड़ती है। Then I will recommend कि गाइज अगर आप लोगों को भी ऐसा कहीं ना कहीं फील आता है कि सेल्फ स्टडी के साथ मुझे थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेहनत करने की जरूरत है, तो गाइज एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए आप लोगों के पास है आप लोगों का महापैक, one of the best thing जिससे आप लोग अपनी तैयारी कर सकते हैं टेक्निकल की, नॉन टेक्निकल की, और साथ में आप लोग अपने सिलेक्शन को भी इंश्योर कर सकते हो। बस आपको चाहिए जुनून और आपको चाहिए बेस्ट कंटेंट जो आपके एग्जामिनेशन के साथ मैच कर रहा हो। ऐसा नहीं हो जैसे कि कई बार क्या हो जाता है, हम लोग 5 साल पुरानी किताब खरीद लेते हैं। भाई 5 साल पुराना कंटेंट पढ़ के तुम आज कैसे सिलेक्शन लोगे? कहीं ना कहीं आपको अपग्रेडेड कंटेंट चाहिए, कहीं ना कहीं आप लोगों के जितना भी कॉन्सेप्ट है उसमें इतनी क्लैरिटी चाहिए कि अगर क्वेश्चन आ रहा है तो आप बता सको ये क्वेश्चन सही है गलत है, इसके ऑप्शन सही है गलत है, अगर गलत ऑप्शन है तो मोस्ट प्रिसाइजली कौन सा करेक्ट हो सकता है। इन सब के बारे में गाइस आप लोगों को पता चलता है जब आप लोग अपने ट्यूटर के साथ, अपने मेंटर के साथ, अपने फैकल्टीज के साथ तैयारी करते हो। किताबों में जब भी कभी आप पढ़ाई करोगे तो आप लोग एक चीज़ पाओगे कि अगर उसमें कोई भी एक एक्सप्लेनेशन लिखा है आपको समझ में आ गया तो ठीक, लेकिन अगर आपको वो एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आ रहा तो फिर आप गूगल करोगे, दोस्त से पूछोगे, कुछ भी करोगे, अगर नहीं आ रहा तो वो चीज़ छूट जाती है। लेकिन जब आप अपने मेंटर के साथ जुड़े होते हो और आपको पता चला कि सर मुझे ये एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आ रहा, इसे किसी दूसरे तरीके से समझा के बताइए, आपके मेंटर एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे लेकिन आप लोगों को वो चीज़ ज़रूर समझाएंगे। तो ये फ़ायदा होता है अपने मेंटर के साथ तैयारी करने का। महापैक में आप लोग बोलोगे कि सर जी मुझे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, करो ना, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। 1000 plus full length mock test है, लगाओ।
सर मुझे नोट्स भी चाहिए, डेली की पीडीएफ मैं खुद प्रोवाइड करता हूँ। गाइस पेड सेशन में आप लोगों के लिए फ़ायदा होता है कि स्टूडेंट क्या करते हैं, कई बार सेशन के साथ नोट्स बनाने में लग जाते हैं। यहाँ पर नोट्स मैं बना के देता हूँ, आपका टाइम सेव करता हूँ। आप लोगों को सिर्फ समझना है, ऐसे मेरे सेशन में आओ, ऐसे हाथ बांधो और बैठ जाओ और सिर्फ सुनते रहो। जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ समझ में आया, येस नो येस नो करते रहो। जब तक समझ में नहीं आ रहा तब तक नो करते रहो, मैं समझाता रहूंगा। जब समझ में आ जाए लिख दो यस समझ में आ गया, क्लियर, आगे बढ़ते हैं, राइट। तो इस तरीके से जब तैयारी होती है ना, थोड़ा सीरियस वे में जब तैयारी करते हैं तो हमें सिलेक्शन के लिए और श्योरिटी मिल जाती है कि हम सिलेक्शन लेंगे। बस आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए, आपके अंदर वो मेहनत करने का जज्बा होना चाहिए, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए और साथ में एक चीज़ डिसिप्लिन होना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें आपके अंदर हैं then I welcome you all to this Mahapack session, जहां पर आप लोगों को महापैक बैच, जहां पर आप लोगों को टेक्निकल और नॉन टेक्निकल की पूरी तैयारी करने का मौका मिलेगा एक ही प्लेटफॉर्म में, एक ही जगह पर, आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं है। आज अगर आप SSC JE की तैयारी कर रहे हो और साथ में RRB JE की भी तैयारी कर रहे हो, अगर साथ में मल्टीपल एग्जामिनेशंस को कैटर करना चाहते हो, महापैक is the best. सारे के सारे एग्जामिनेशंस इसमें होते हैं। आगे आने वाला कोई एक ऐसी वैकेंसी आ गई जिसके बारे में आपको पता नहीं था और आप फिर से सेशन लेना चाहते हैं या फिर तैयारी करना चाहते हैं, महापैक है तो आपको कोई दूसरा बैच लेने की जरूरत नहीं है। आप इसी बैच के थ्रू ही तैयारी कर सकते हो। जितने भी बैचेस आप कमिंग आएंगे एक साल तक, वो सारे के सारे बैचेस आपको इसमें मिलेंगे। तो देर किस बात की, जाओ और जाकर के खुद को एनरोल करो, तैयारी करो और सिलेक्शन लो, राइट। तो गाइज जब भी कभी आप लोग इस सेशन को देख रहे हो और अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है और आप चाह रहे हैं कि शिवम सर के साथ रह के मैं तैयारी करूं, then use code Y166, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। I know बहुत सारे लोग आते हैं जो आप लोगों को गुमराह भी करेंगे, जो आप लोगों को बताएंगे भी कि नहीं ये कोड नहीं वो कोड लगाओ, but you are Shivam sir student, right. पूरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑलमोस्ट पूरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग मुझे पढ़ानी है आप लोगों को, मुझसे आप लोगों का कनेक्शन होगा, मेरे साथ रह करके आप सारी तैयारी करोगे, तो फिर कोड यही यूज़ करना। तो चलो गाइज इसी के साथ आज का सेशन एंड करते हैं, मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट सेशन में। और I believe and मैंने welcome भी करा है तो आप सभी लोग ज़रूर आएंगे, तो जाओ बैच में जाओ और साथ में मिलकर तैयारी करते हैं। और जब आना तो मुझे बताना ज़रूर कि सर मैंने वो वाला सेशन देखा था और उसके बाद में आया, राइट। तो मोस्ट welcome है, जल्दी आओ और साथ मिलकर तैयारी करेंगे, सिलेक्शन लेंगे। Bye bye guys.